हेलो फ्रेंड्स, Kajal's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Aloo aur Besan का कुरकुरा नाश्ता, जो बनाने में बहुत ही आसान है। अगर आपके घर में गेस्ट आने वाले हैं तो आप इसे पहले से तैयार करके रख सकते हैं और जैसे ही आपके गेस्ट आ जाएं आप इसे बनाकर खिला सकते हैं और आपके गेस्ट को सभी को यह जो नाश्ता है बहुत पसंद आएगा। तो चलो हम इसकी रेसिपी की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमने सबसे पहले एक बॉल लिया है। बॉल में हम ऐड कर रहे हैं हाफ कप बेसन। हमने यहाँ पे हाफ कप जो है ग्राम फ्लोर ले लिया है। अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा हाफ टी स्पून लिया है। अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं कैरम सीड्स, अजवाइन, ये मैंने वन बाई फोर टी स्पून लिया है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे साल्ट, नमक वन टीस्पून लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, ये मैंने हाफ टी स्पून लिया है। अभी हम इसमें ऐड कर रहे हैं टर्मरिक पाउडर, हल्दी, ये वन बाई फोर टी स्पून लिया है। हमने सभी मसाले इसमें ऐड कर दिए हैं। अभी लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी जो हमने टोटल लेना है एक कप लेना है। हमने इसमें थोड़ा सा पानी पहले ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अभी हम इसमें जो है बाकी बचा हुआ पानी भी ऐड कर देंगे। हमें इसमें ध्यान रखना है, हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रह जाए। बाकी जो बचा हुआ पानी है हम इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमने यहाँ पे एक पैन लिया है। पैन में हमने वन टीस्पून ऑयल डाला था। ऑयल को गर्म हो जाने पर हम इसमें ये मिक्सचर डाल देंगे और इसे हमें लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है और इसे जो है हमें लगातार हिलाते ही रहना है और इसका जो है एक पेस्ट रेडी कर लेना है। हमने इसे जो है लो फ्लेम पर पकाना है, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है और इसे अच्छे से लगातार हिलाते हुए मिक्स करते रहना है। हमें ध्यान रखना है इसमें कोई भी गुठली ना बने और इसे अच्छे से हिलाते हुए मिक्स करते रहें। इसे जो है बनने में सिर्फ़ और सिर्फ एक मिनट ही लगता है। जल्दी से हमारा जो मिक्सचर है बेसन का यह तैयार हो जाता है। हमारा जो बेसन का मिक्सचर है यह तैयार हो गया है। अभी जो है हमें जो है फ्लेम को ऑफ कर देना है और हमारा जो मिक्सचर है उसे हमें ठंडा होने देना है। अभी हम यहाँ पे ले रहे हैं पोटैटोज़, उबले हुए आलू लिए हैं हमने। ये हमने फोर पीसेस लिए हैं, चार पीस लिए हैं। हमने इसे ग्रेट कर लेना है, कद्दूकस कर लेना है। हमने जो है सभी बॉइल्ड पोटैटोज़ को यहाँ पे इस तरह से कद्दूकस कर लेना है। हमने यहाँ पे सभी आलू को जो है कद्दूकस कर लिया है। हमारा जो मिक्सचर है ये भी ठंडा हो गया है। अभी हम इसमें जो है बॉइल्ड पोटैटोज़, उबले हुए आलू जो है इसमें डाल देंगे और अभी हम इसमें ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स यानी कि धनिया, हरा धनिया। धनिया को पहले से धोकर हमने काट लिया था, हमने इसमें डाल देना है। धनिया मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून लिया है। अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका जो है हमने एक मिक्सचर तैयार कर लेना है।
हमारा यहाँ पे मिक्सचर जो है तैयार हो गया है। अभी हम यहाँ पे एक ट्रे लेंगे, आप यहाँ पे प्लेट भी ले सकते हैं। और हमने ट्रे को जो है घी के साथ अच्छे से ग्रीस कर लेना है। और आप यहाँ पे प्लेट लेकर उसे जो है घी लगाकर, तेल लगाकर उसे जो है प्लेट को जो है ग्रीस कर लेना है। और अभी हम इसमें जो है ये मिक्सचर जो है डाल देंगे जो हमने तैयार किया था। हमने इसे जो है इसमें जो है सेट कर देना है। हमने ट्रे में जो है मिक्सचर लगा दिया है। अभी हम इसे जो है फ्रीज़र में रख देंगे। इसे कम से कम एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रख देना है। हमारा जो एक घंटा है कंप्लीट हो चुका है। अभी हम इसे जो है नाइफ़ से इस तरह से कट कर लेंगे और हम चाहे इसकी मनचाही शेप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो है रेक्टेंगल शेप में इसे कट कर लिया है। हमें इस तरह से नाइफ़ से जो है इस तरह से पीसेस को निकाल लेना है। और हमने जो है हमारे जो पीसेस हैं ये रेडी हो चुके हैं। फ्रेंड्स, अभी यहाँ पे जो है ये पीसेस हमने तैयार कर लिए हैं। आप ये पीसेस को जो है प्लेट में, ट्रे में और किसी बर्तन में रखकर जो है फ्रीज़र में रख सकते हैं। जैसे ही आपके गेस्ट आ गए हैं आप इसे जो है फ्राई करके खा सकते हैं। हमारा जो ये नाश्ता है इसे जो है झटपट पहले से ही तैयार कर लें और जैसे ही आपके गेस्ट आने वाले हों आप इसे बनाकर उन्हें खिला सकते हैं। हमने यहाँ पे तेल को पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। अभी हमने इस तरह से पीसेस इसमें डाल लेने हैं और इसे फ्राई कर लेना है। हमने यहाँ पे फ्लेम जो यूज़ करनी है, हाई फ्लेम यूज़ नहीं करनी है। मीडियम लो फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है, जिससे कि हमारा जो नाश्ता है, ये जो बेसन का और आलू का नाश्ता है, बहुत ही कुरकुरा और बहुत ही जो है अंदर से सॉफ्ट बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और इसके लिए हमारे जो इंग्रेडिएंट्स हैं आसानी से घर में ही मिल जाते हैं। और अभी हम इसे जो है एक साइड इसके फ्राई हो जाने पर हम इसे दूसरी साइड से पलट देंगे और दूसरी साइड भी इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमने जो है इसमें जितने पीसेस आते हैं उतने पीसेस डालते हुए इसे फ्राई कर लेना है। इसको जो है हम, हम टू बैचेस में फ्राई कर लेंगे और एक साइड से हो जाने पर हम दूसरी साइड इसे पलट देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे आलू और बेसन का जो हमारा नाश्ता है बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। आप इसे जो है टोमेटो सॉस के साथ, ग्रीन चटनी के साथ, चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.